दोस्तों, आपके शरीर में कैल्शियम की कमी हो चुकी है या फिर शरीर के अंदर ओमेगा थ्री फैटी एसिड की कमी हो चुकी है, जिसके वजह से आपके जोड़ों में दर्द रहता है। जोड़ों में जो ग्रीस है, जिसे फ्लूइड कहा जाता है, वो खत्म होते जा रहे हैं, कार्टिलेज आपस में घिस रहे हैं, जिसकी वजह से उठते बैठते समय कटकट की आवाज आती है, बहुत तेज दर्द महसूस होता है। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए ऐसा इफेक्टिव घरेलू उपाय लेकर आया हूं जिसके इस्तेमाल से जोड़ों के घुटनों का दर्द तो ठीक होगा ही होगा, साथ ही साथ अगर आपके नसों में ब्लॉकेज हो रही है, आपको हाई ब्लड प्रेशर की समस्या है या फिर आपको टाइप टू डायबिटीज है, मोटापा बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, आपके शरीर में फैट जमा हो चुकी है या फिर आपका खून गाढ़ा हो रहा है जिसके कारण आपकी आर्टरीज में ब्लॉकेज आ रही है या फिर आपको हार्ट से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो चुकी है, तो ये सारे प्रॉब्लम्स में बहुत फायदा करेगा। और खासकर इस गर्मी के मौसम में इस रेमेडी को बेफिक्र होकर आप इस्तेमाल में ला सकते हैं। दोस्तों, आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है इसके लिए, आपको रोजाना सिर्फ दही के साथ दो चम्मच अलसी के पाउडर को मिलाकर सेवन करना है। जी हाँ, आंखों की रोशनी कम होना या फिर हाथ पैर सुन्न होना या हाथ पैरों में जलन होना, बालों का झड़ना, शरीर में मिनरल्स की कमी होना, कैल्शियम, मैग्नीशियम, पोटेशियम है, इसकी कमी हो जाती है, या फिर अगर किसी इंसान को डायबिटीज की प्रॉब्लम हो जाती है, हाई बीपी की प्रॉब्लम है, सालों से इन प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं, तो ऐसे में अलसी का सेवन बहुत ही फायदेमंद है। इसके लिए सबसे पहले क्या करना है, आपको अलसी को लो फ्लेम पर हल्का सा रोस्ट कर लेना है, भून लेना है, ताकि इसमें जो नमी है वो चली जाए। और हल्का सा भूनने के बाद स्वाद इसका बहुत ही अच्छा हो जाता है। और इन अलसी को मिक्सर की हेल्प से इसका पाउडर तैयार कर लेना है। और फिर इन अलसी के दानों को आप किसी भी तरह से कूट लीजिए। आपके घर पर इमाम दस्ता हो तो इमाम दस्ते में कूट लीजिए, अगर कोई ऑप्शन ना हो तो आप मिक्सर की हेल्प से इसे पीस लीजिए, इसका चूरन तैयार कर लीजिए। ये आप देख सकते हैं कि हमारे पाउडर तैयार हो गया है। अब आपको करना क्या है, एक कटोरी में आपको दही लेना है और इसमें दो चम्मच अलसी के पाउडर को डाल देना है और डालकर अच्छे से मिक्स कर लेना है। दोस्तों, ये आपका बहुत ही आसान घरेलू उपाय बनकर तैयार हो गया है। अगर आप डायबिटिक नहीं है तो इसमें हम इतनी सी मात्रा में मिश्री ऐड कर लेंगे। मिश्री से एक तो स्वाद बढ़ जाएगा और साथ ही मिश्री सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद है। ये हीमोग्लोबिन को बढ़ाता है। इसमें कई प्रकार के मिनरल्स पाए जाते हैं जो कि हड्डियों और नसों के लिए बहुत ही फायदेमंद होती है। अब इसका सेवन आपको दोपहर को करना है। अगर आपके शरीर में मोटापा बढ़ा हुआ है तो खाना खाने के पाँच मिनट पहले इसका सेवन कर लीजिए या फिर इसे आप खाना खाने के बाद सेवन कीजिए। इससे आपका डाइजेशन भी अच्छे से होगा और खाए हुए खाने का पूरा पौष्टिक तत्व आपके शरीर को मिलेगा। आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा, अलसी को गर्मियों में नहीं खाया जाता क्योंकि इसकी तासीर तो गर्म होती है। लेकिन दोस्तों, अगर आप अलसी को भून लेते हैं और रोजाना दही में मिक्स करके इसका सेवन करते हैं तो आपके शरीर को कोई नुकसान नहीं होगा। दोस्तों, अगर आप अलसी का सेवन रोजाना इसी तरह पाउडर बनाकर करते हैं तो आपको बहुत से फायदे मिलेंगे। अलसी के अंदर ओमेगा थ्री फैटी एसिड बहुत अच्छी मात्रा में मौजूद होता है, जो आर्टरीज के फंक्शनिंग को इंप्रूव कर देता है और आर्टरीज में जमे एलडीएल कोलेस्ट्रॉल यानी कि खराब कोलेस्ट्रॉल को बाहर कर देता है, जिससे आप हार्ट अटैक के खतरे से बचे रहेंगे। अलसी के अंदर फाइबर और लिग्नेंस होते हैं और ये दोनों ही तत्व कोलेस्ट्रॉल को शरीर से बाहर करने का काम करते हैं और हमारे खून को साफ करने का भी ये काम करते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको बीपी हमेशा लो या फिर हाई रहता है, यानी कि उनका बीपी फ्लक्चुएट होता रहता है, कंट्रोल में नहीं है, उन्हें रोजाना दवाई लेनी पड़ती है, तो उसको भी ये कंट्रोल करता है, आपके ब्लड प्रेशर को बहुत अच्छे से मेंटेन करके रखेगा। इसके अलावा अगले फायदे की बात की जाए तो जिनको जोड़ों में बहुत तेज दर्द होता है, घुटनों में दर्द होता है, जोड़ आपस में टकराते हैं, घिसते हैं, कार्टिलेज डैमेज हो चुके हैं, खत्म हो चुके हैं, उनके जोड़ों में सूजन आ चुकी है, तो रोजाना अलसी का सेवन दही के साथ आपको जरूर करना चाहिए। दोस्तों, आखिर ये कार्टिलेज घिसते क्यों हैं, आपको ये भी जान लेना बहुत ही जरूरी है। जो भी हम खाना खाते हैं वो अच्छे से डाइजेस्ट नहीं होता है। सबसे पहले चीज की खाए हुए खाने का पौष्टिक तत्व हमारे शरीर को नहीं लग पाता है और खाना पेट में सड़ता रहता है और उस खाने से जो टॉक्सिन्स निकलते हैं वो शरीर से बाहर नहीं निकल पाते हैं, शरीर के अंदर ही रह जाते हैं और खून के द्वारा जोड़ों में जाकर जमा हो जाते हैं और जोड़ों के कार्टिलेज को डैमेज कर देते हैं। जोड़ों के अंदर जो ग्रीस होता है उसे सुखा देते हैं और, और इसी वजह से जोड़ आपस में घिसते रहते हैं और भयंकर दर्द करते हैं। अगर आप रोजाना इस तरीके से अलसी का सेवन दही के साथ करते हैं तो डाइजेशन इंप्रूव होता है, यानी कि जो भी हम खाना खाएंगे वो अच्छे से डाइजेस्ट होगा, जो टॉक्सिन्स होंगे वो शरीर से बाहर हो जाएंगे, फ्री रेडिकल से बचा रहेगा, जिस कारण जोड़ों में जो लुब्रिकेंट है, फ्लूइड है, वो सूखेंगे नहीं और कार्टिलेज जो है वो डैमेज नहीं होंगे। इसके अलावा दोस्तों अलसी के अंदर फाइबर भरपूर मात्रा में होता है, जैसे मैंने आपको बताया, और जिनको कब्ज यानी कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम है उनके लिए रामबाण औषधि की तरह काम करता है। अगर आपको सालों से कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम है, कब्ज है, पेट अच्छे से साफ नहीं होता है, तो सुबह सुबह खाली पेट दही के साथ अलसी डालकर खा लीजिए, आपका पेट बहुत ही अच्छे से साफ होगा। इसके साथ ही जिनके हाथ पैर में झुनझुनी की समस्या है, हाथ पैर सो जाते हैं, या फिर जिनको जोड़ों में स्वेलिंग की समस्या है, है ना, सूजन की समस्या है, पैर में सूजन हो जाता है, हाथ में सूजन हो जाता है, या फिर नसों में ब्लॉकेज है, नसों के अंदर कमजोरी आ गई है, तो उनको अलसी के साथ इस दही का सेवन जरूर करना चाहिए। अलसी के अंदर अल्फा लिनोलेनिक एसिड होता है, इसके अलावा ओमेगा थ्री भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो नसों को मजबूती देते हैं, हाथ पैर सो जाने की समस्या और झुनझुनी की समस्या से छुटकारा दिलाते हैं। ये दोस्तों हमारे नर्वस सिस्टम को मजबूत करते हैं। इसके अलावा जिनके चेहरे पर बहुत ज़्यादा पिंपल्स होते हैं, है ना, चेहरे में दाग धब्बे हो गए हैं, चेहरा ड्राई दिखता है या फिर चेहरे पर ग्लो नहीं होता, तो इसका मुख्य वजह है खून का साफ नहीं होना। अगर आप रोजाना अलसी इस तरह दही में मिलाकर खाते हैं तो आपका खून साफ हो जाएगा और खून बढ़ने लग जाएगा। अगर आपका खून गंदा या फिर गाढ़ा हो चुका है तो वो भी साफ हो जाएगा। दोस्तों इस तरीके से अगर आप अलसी का सेवन करते हैं तो आपके फेस पर ग्लो आ जाएगा, नेचुरल ग्लो करेगा। इसके अलावा अगर आपकी आंखों की रोशनी कमजोर पड़ रही है या फिर इन्फेक्शन हो चुका है तो भी आप रोजाना अलसी का सेवन इस तरह जरूर कीजिएगा। दोस्तों अलसी के अंदर सौ से भी ज्यादा लिग्नेंस पाए जाते हैं और ये जो लिग्नेंस होते हैं वो हमारे सेल्स यानी कोशिकाओं की फंक्शनिंग में बहुत काम करते हैं। अगर किसी भी इंसान की बॉडी में कोई ट्यूमर हो रहा है, गांठ हो रही है, तो उसको रोजाना अलसी का सेवन जरूर करना चाहिए। अलसी खाने से ट्यूमर अपने आप खत्म हो जाएगा। इसके अलावा भी दोस्तों देखा जाए तो अलसी के बहुत से फायदे हैं, लेकिन इसमें कुछ सावधानियां भी हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि अलसी की तासीर काफ़ी गर्म होती है, तो अलसी का सेवन दही के साथ ही करें। अगर आप सिर्फ अलसी का सेवन करना चाहते हैं तो अलसी को भिगो कर खाएं।
लेकिन ऐसे ड्राई अलसी का सेवन इस गर्मी के मौसम में ना करें, नहीं तो आपको नुकसान कर सकता है। आप रोजाना अलसी का सेवन दही के साथ ज़्यादा से ज़्यादा 10 से 15 ग्राम तक कर सकते हैं। इसे ज़्यादा क्वांटिटी कंज्यूम ना करें। इसके अलावा भी अगर आप अलसी के और भी फायदे जानना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप वहां पर जाकर अलसी के पूरे फायदे जान सकते हैं। आशा करता हूं आपको वीडियो ये जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो, जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे शेयर कीजिए अपने परिवार के साथ, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और जाते जाते वीडियो को लाइक करते हुए जाइए। कल एक नई वीडियो के साथ फिर से हाजिर होता हूं दोस्तों, तब तक अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए।